तो चलिए भाई, इतने दिनों की हेल्दी recipes के बाद आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बड़ा ही क्विक और, और easy वन बोल में बनने वाला, चार से पाँच मिनट में बनने वाला cake. इसके लिए लिया है मैंने पौना कप पिसी हुई चीनी और वन एट्थ कप लिया है मैंने रिफाइंड ऑयल का। आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हो, फ्रेगनेंस वाला नहीं होना चाहिए ऑयल। और साथ ही मैं ले रही हूँ कर्ड। इसमें यकीन मानिए जब आपको हो रही है क्रेविंग cake खाने की तो ये वन एट्थ कप ही मैंने लिया है दही का। तो बिल्कुल इसको अच्छे से स्मूथ टेक्सचर आने तक इसको कर लेना है बीट। आप हैंड विस्कर भी यूज़ कर सकते हो, आप इलेक्ट्रिकल बीटर भी यूज़ कर सकते हो। तो ये लीजिए, हो गया है अच्छे से बीट। तो अब मैंने एक कप लिया है मैदा। आप देखते जाइए, ये सिर्फ चार मिनट में बन जाता है cake. और ये मैंने दो चम्मच लिए हैं कोकोआ पाउडर। ये स्वीट वाला कोको पाउडर नहीं है। और साथ में ये एक चुटकी नमक, वही वाला पैटर्न रहेगा, एक चम्मच छोटा वाला बेकिंग पाउडर का और एक चुटकी हम डालेंगे इसमें बेकिंग सोडा। तो ये चीज़ें डाल के हम इसको अच्छे से छान लेंगे। मैदा मैंने पहले ही छान लिया था इसलिए वीडियो में नहीं आया है। ये डाला मैंने वनीला एसेंस, बिल्कुल वही पैटर्न रहेगा, बस हम बोल चेंज नहीं कर रहे हैं। और इसे बनाएंगे हम चार मिनट में। बने रहिए ये देखने के लिए कि चार मिनट में cake कैसे बन जाएगा और बिल्कुल यमी स्मूथ टेक्सचर वाला cake. तो इसको अच्छे से कर लीजिए मिक्स सब कुछ डाल के। तो ये देखिए आ गया है चॉकलेटी सा लुक और फ्लेवर, फ्लेवर भी आप यकीन मानिए बहुत ज़्यादा यमी cake बनता है। तो ये देखिए अच्छे से इसको मैंने कर लिया है मिक्स। तो आप भी चाहे मेरे साथ ही बनाइए और देखिए कितना क्विक सा cake बनता है। तो बस इसको मिक्स कर लिया है, कोई बर्तन पलटना नहीं है, इसी बर्तन में हम बना लेंगे। तो माइक्रोवेव, कोई प्री हीटिंग का झंझट नहीं है। ये रखा इसी तरह बिल्कुल माइक्रोवेव में। ये देखिए मैं सेट कर रही हूँ इसको। ये चार मिनट ही लगेंगे, बीस सेकंड ऊपर से रह गए हैं। तो ये देखिए चार मिनट के बाद कितना यमी वाला cake. और साथ में ऊपर डाल रही हूँ chocolate मेल्टेड वाला। आप कुछ भी, आप कोई भी chocolate सिरप डाल लीजिए या घर पे गनाश बनाइए वो डाल लीजिए, जितना chocolate ही आपको पसंद है वो डालिए। आप चोको चिप्स भी डाल सकते हैं, आप जो भी डालना चाहते हैं। तो मज़े से खाइए। यमी वाला cake मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना स्पॉन्जी और स्मूथ है। ज़रूर बना के देखिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। Thank you so much.